शनिवार को हुए Lok Adalat में कई परिवार फिर से एक हो गए। न वकील, न दलील, न appeal, सुलह के जरिए हो गया प्रकरण का निराकरण। पक्षकार खुश कि अब बार बार कोर्ट कचहरी के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। Lok Adalat में लंबे समय से अलग रह रहे दो पति पत्नी को भी एक कर दिया। इसमें सबसे रोचक मामला Petlawad के Shailesh का रहा। Shailesh पत्नी को लेने नहीं आ पाया तो उसकी मां यहां पहुंची और बहू के गले में माला डालकर उसे अपने साथ ले गई। डैश मिली जानकारी अनुसार कालीदेवी में रहने वाली ममता का विवाह वर्ष 2015 में Petlawad के Shailesh के साथ हुआ था। शादी के एक साल बाद ही दोनों ही छोटी मोटी बात को लेकर विवाद होने लगा तो वे अलग हो गए। डैश पत्नी ने Shailesh पर घरेलू हिंसा, दहेज प्रताड़ना का आरोप लगाया था, लेकिन Lok Adalat में दोनों परिवारों के बीच समझौता हो गया। चूंकि Shailesh Petlawad कोर्ट में पदस्थ है और Lok Adalat में ड्यूटी थी, इसलिए वह झाबुआ नहीं आ सका। उसकी जगह मां बहू को लेने झाबुआ आई। इनके अधिवक्ता उमंग सक्सेना, पवन शर्मा, सुलहकर्ता शिल्पा सोनी ने सुलह कराई। तृतीय व्यवहार न्यायाधीश वर्ग 2 नीलिमा दत्त व देवदत्त की कोर्ट में सास बहू ने एक दूसरे को माला पहनाई और खुशी खुशी अपने घर गए।